से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, जो न केवल स्टेट पीसीएस के मेंस एग्ज़ाम के जीएस पर्पज़ से अत्यंत आवश्यक है, अत्यंत महत्वपूर्ण है, बल्कि ये नेट जेआरएफ और अन्य भी, अन्य सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे जिससे कि क्वेश्चन किसी न किसी रूप में आ ही जाते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, चर्चा करते हैं आज के टॉपिक पे। तो आज का जो टॉपिक है वो है न्यायिक सक्रियता। इसे इंग्लिश में JUDICIAL ACTIVISM कहते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि JUDICIAL ACTIVISM या न्यायिक सक्रियता किसे कहते हैं या इसका अर्थ क्या है। डियर स्टूडेंट्स, जब न्यायपालिका जनहित से प्रेरित होकर अपने कार्य सीमा से बाहर जाकर विधायिका एवं कार्यपालिका के मामलों में हस्तक्षेप करती है तो उसे ही न्यायिक सक्रियता कहते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका तथा न्यायपालिका, तथा भारतीय संविधान द्वारा इन तीनों अंगों के लिए अलग अलग की अलग अलग शक्तियाँ निर्धारित कर दी गई हैं। तो ऐसे में जब न्यायपालिका अपने कार्य क्षेत्र से बाहर जाकर जनहित से प्रेरित होकर, लोक कल्याणकारी भावना से प्रेरित होकर, इसके पीछे उनका न्यायपालिका का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ लोक कल्याण की भावना या जनहित की भावना है, तो इस भावना से प्रेरित होकर न्यायपालिका विधायिका तथा कार्यपालिका के मामलों में हस्तक्षेप करती है, इंटरफेरेंस करती है, तो उसे ही न्यायिक सक्रियता या JUDICIAL ACTIVISM कहते हैं। एज एग्जांपल हम ले सकते हैं कि न्यायपालिका ने आधार कार्ड से जुड़े हुए विवाद पर जो आ, ये अपना फैसला दिया था, या निजता के अधिकार पर जो निर्णय दिया गया था, एज एग्जांपल उसे लिया जा सकता है। हम जान लेते हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई। तो डियर स्टूडेंट्स, इसकी शुरुआत भारत में जनहित के माध्यम से, जनहित याचिका के माध्यम से हुई, जिसकी शुरुआत न्यायमूर्ति why we Chandrachud के समय हुई थी और बाद में न्यायमूर्ति पी एन भगवती ने इन जनहित याचिकाओं से जुड़े मामलों को प्रश्रय दिया, जिसके द्वारा न्यायपालिका द्वारा न्यायिक सक्रियता बढ़ती चली गई। अब ये प्रश्न उठता है कि जनहित याचिका क्या है या जनहित याचिका का अर्थ क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका भी अर्थ हम क्लियर करते हुए चलते हैं। जब किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा सामाजिक हितों से जुड़े हुए मुद्दों को न्यायपालिका में लेकर जाया जाता है तो उन्हीं याचिकाओं को जनहित याचिका कहा जाता है। एज एग्जांपल हम ले सकते हैं कि अगर सरकार के किसी कार्य द्वारा समाज के कुछ वर्गों के अधिकारों का अतिक्रमण हो या फिर किसी भी औद्योगिक इकाई द्वारा जिसे सरकार से लाइसेंस प्राप्त हो, उसके द्वारा पर्यावरण को भीषण नुकसान पहुंचाया जाए तो ऐसे मामलों से प्रेरित याचिका को जब न्यायालय में ले जाया जाता है तो उसे ही जनहित याचिका कहते हैं। इसकी शुरुआत भारत में 1980 में हुई थी। तभी से जनहित याचिकाओं पर न्यायिक सक्रियता का दौर प्रारंभ हुआ और यह काफ़ी बड़े स्तर तक व्यापक हो चुका है। वर्तमान समय में यह काफ़ी बड़े स्तर तक व्यापक हो चुका है। जैसे शिक्षा को अधिकार बनाया जाना, निजता के अधिकार पर निर्णय, ध्वनि प्रदूषण पर रोक हेतु निर्णय, पर्यावरण प्रदूषण पर रोक हेतु निर्णय, इसको हम एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं। तो सरल शब्दों में हम जान लेते हैं, चूँकि न्यायपालिका के ऊपर संविधान के संरक्षण की जिम्मेदारी है तथा वह अपनी इसी जिम्मेदारी या इसी भूमिका से प्रेरित होकर जनता के विश्वास को दृढ़ बनाने हेतु तथा जनता के विश्वास को दृढ़ बनाने हेतु, क्योंकि जनता का सबसे अधिक विश्वास न्यायपालिका पे होता है, आम जनता का सर्वाधिक विश्वास किस पर होता है? न्यायपालिका पर होता है। तो न्यायपालिका द्वारा जनहित में जब ये कदम उठाया जाता है तो इसे ही न्यायिक सक्रियता या JUDICIAL ACTIVISM कहते हैं। तो ये हो गया न्यायिक सक्रियता का अर्थ, जनहित याचिका का अर्थ, इसकी शुरुआत कब हुई ये भी मैंने हम लोग ने डिस्कस कर लिया। अब जान लेते हैं कि यह क्यों आवश्यक है, न्यायिक सक्रियता क्यों इतनी आवश्यक है। तो डियर स्टूडेंट्स, कार्यपालिका तथा विधायिका को उनके कार्यों के प्रति जागरूक करने हेतु न्याय न्यायपालिका द्वारा ये कदम उठाया जाता है। और भारत चूँकि एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करता है, भारत द्वारा, भारत के संविधान द्वारा एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की गई है, अतः इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु भी यह कदम उठाया जाना अत्यंत आवश्यक है। न्यायपालिका की इस क्रिया द्वारा न्याय पर आधारित वास्तविक विकास को बल मिलता है। जब समाज के वंचित वर्गों तक न्याय की पहुंच होती है, गरीब तबकों तक न्याय की पहुंच हो, होती है, तो वास्तव में न्याय पर आधारित वास्तविक विकास को बल मिलता है। जन की जनहित याचिका के माध्यम से गरीबों तथा वंचितों तक न्याय की पहुंच संभव हो हो सकी है। जब किसी गरीब व्यक्ति के हित से प्रेरित होकर या वंचित वर्ग के हित से प्रेरित होकर कोई संस्था या व्यक्ति न्यायालय न्यायालय के पास जनहित याचिका को लेकर जाता है, तो इस जनहित याचिका के पर जब न्यायालय द्वारा निर्णय लिया जाता है तो इस प्रकार से गरीबों तथा वंचितों तक न्याय की प्राप्ति, न्याय की पहुंच हो सकती, हो, हो संभव हो सकी है।
न्यायपालिका के इस कृत्य से जनता का न्याय पर विश्वास तथा सरकार की इस संस्था पर विश्वास दृढ़ होता है। तो इस प्रकार से न्यायपालिका द्वारा इस कर्तव्य के संचालन से, इस कर्तव्य के प्रतिपादन से सामान्य जनता, आम जनता का न्याय पर विश्वास दृढ़ होता है, मजबूत होता है। इस कृत्य से भ्रष्टाचार पर लोक रोक लगती है तथा समाज में पारदर्शितापूर्ण शासन की स्थापना होती है। जब कभी-कभी सरकार के किसी अंग द्वारा, कार्यपालिका या विधायिका के किसी भी संस्था द्वारा, किसी भी पार्ट द्वारा भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार का मामला उजागर होता है और इससे संबंधित जनहित याचिका न्यायपालिका तक पहुंचाई जाती है, तो न्यायपालिका उस जनहित याचिका पर अपना निर्णय प्रदान करती है, जिससे भ्रष्टाचार पर रोक लगती है और इस प्रकार से पारदर्शितापूर्ण शासन की स्थापना संभव हो सकती है या संभव हो सकती संभव हो जाती है। न्याय न्यायिक सक्रियता के कुछ नेगेटिव पोर्शन भी हैं, यानी न्यायिक सक्रियता के कुछ दोष भी हैं, इसको भी जान लेते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सरकार के इसके न्यायिक सक्रियता द्वारा, जब न्यायपालिका द्वारा न्यायिक सक्रियता के माध्यम से निर्णय दिए जाते हैं तो इससे सरकार के दोनों अंगों में अर्थात कार्यपालिका तथा न्यायपालिका में कभी-कभी टकराव की स्थिति भी पैदा हो जाती है। इसका एक और दोष ये है कि कभी-कभी जनहित याचिकाओं को सिर्फ और सिर्फ लोकप्रियता, सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने हेतु जनहित याचिका को न्यायालय तक ले जाया जाता है। जैसे कोई संस्था या व्यक्ति कभी-कभी सिर्फ और सिर्फ लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए जनहित याचिका ये सर्वोच्च न्यायालय तक या न्यायपालिका तक ले जाता है। उस पर चाहे निर्णय न्यायपालिका चाहे उसके पक्ष में निर्णय दे या विपक्ष में निर्णय दे, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सिर्फ और सिर्फ सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने हेतु ये किया जाता है, जनहित याचिका को ले जाया जाता है किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा। न्यायपालिका कभी-कभी ऐसे निर्णय भी दे देती है जिसका पालन करना या जिसे अमल में लाना कठिन हो जाता है। तो ऐसे में न्यायपालिका द्वारा विशेषज्ञता के अभाव में लिए गए निर्णयों से उसके निर्णयों की अवहेलना होती है। जैसे कभी-कभी जुडिशरी द्वारा ऐसा ऐसा डिसीजन ले लिया जाता है, जैसे कभी-कभी जुडिशरी ऐसे कर देती है कि एक हफ्ते के अंदर सरकार का, अरे सॉरी, एक हफ्ते के अंदर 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 पूरे शहर का कचरा साफ हो जाना चाहिए, जो कि कभी-कभी पॉसिबल नहीं हो पाता है। नगर पालिका द्वारा कभी-कभी पॉसिबल नहीं हो पाता है। एक हफ्ते के अंदर सड़क का कचरा, ये सॉरी, शहर का शहर का कचरा या शहर का प्रदूषण ये दूर करने, समाप्त करने हेतु न्यायपालिका कभी कोई निर्णय दे देती है तो उस उसको उसका पालन करना न्याय नगर पालिका द्वारा संभव नहीं हो पाता है। तो ऐसे में वो न्यायपालिका के निर्णय की अवहेलना कर देती है।
और न्यायपालिका द्वारा कभी-कभी इतना हस्तक्षेप भी करना अत्यंत घातक हो जाता है, क्योंकि भारतीय संविधान द्वारा, भारत के संविधान द्वारा सरकार के तीनों अंगों के मध्य शक्तियों का स्पष्ट रूप से विभाजन कर दिया गया है कि आपके कौन-कौन से कार्य हैं, किस-किस क्षेत्र में कार्य हैं। तो कभी-कभी इतना हस्तक्षेप करना न्यायपालिका का अत्यंत घातक सिद्ध हो सकता है। तो क्योंकि संविधान ही सर्वोच्च है, अतः संविधान निर्माताओं ने भारत के संविधान निर्माताओं द्वारा इस व्यवस्था को अमेरिका से ग्रहण किया गया है। डियर स्टूडेंट्स, वास्तव में न्यायिक पुनरावलोकन न्यायपालिका की विधायी अधिनियम और कार्यपालिका के आदेशों की जांच करने की शक्ति है। अर्थात न्यायपालिका अपनी इस शक्ति के द्वारा विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों तथा कार्यपालिका अर्थात सरकार द्वारा दिए गए आदेशों या उसके द्वारा किए जाने किए जाने किए जाए किए गए कार्यों की या सरकार द्वारा किए गए कार्यों की जांच करने की शक्ति है, जिसके द्वारा न्यायपालिका यह देखती है कि इन दोनों संस्थाओं द्वारा संविधान के मूल ढांचे के प्रतिकूल कोई कार्य तो नहीं किया जा रहा है। अगर न्यायपालिका ऐसा पाती है तो वह विधायिका द्वारा निर्मित कानूनों तथा कार्यपालिका द्वारा दिए गए आदेशों को अपनी इस शक्ति द्वारा अवैध घोषित कर सकती है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। न्यायपालिका की जो न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है उसके द्वारा न्यायपालिका यह देखती है कि विधायिका अर्थात संसद संसद ने जो भी कानून बनाए हैं और कार्यपालिका कार्यपालिका यानी कि सरकार सरकार जो भी आदेश जारी कर रही है, कहीं उन संसद के उन कानूनों, संसद द्वारा निर्मित उन कानूनों या सरकार द्वारा दिए गए आदेशों के द्वारा संविधान के मूल ढांचे, संविधान के मूल ढांचे या नागरिकों के मौलिक अधिकारों के विरुद्ध तो कोई कार्य नहीं किया जा रहा है। अगर वो अपने जांच में, अपनी समीक्षा में ऐसा पाती है कि उसके द्वारा संविधान के मूल ढांचे को की की व्यवस्था के विरुद्ध कोई कार्य किया जा रहा है या नागरिकों के मौलिक अधिकारों के अतिक्रमण हेतु कोई कार्य किया गया है, कोई कानून बनाया गया है, कोई आदेश पारित किया गया है, तो ऐसे सभी सभी निर्मित कानूनों तथा कार्यपालिका के सरकार के सभी आदेशों को न्यायपालिका अपने इस शक्ति द्वारा अवैध घोषित कर सकती है, उसे रद्द कर सकती है। संविधान के अनुच्छेद 131 तथा 132 सर्वोच्च न्यायालय की संघीय तथा राज्य सरकार द्वारा निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार प्रदान करते हैं। ये अधिकार न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रदान किया गया है? 131 और 132। कानूनों की वैधानिकता की परीक्षण करने की शक्ति, इसके अंतर्गत उन्हें कानूनों की वैधानिकता की परीक्षण करने की शक्ति प्रदान की गई है।
इसी प्रकार से संविधान के अनुच्छेद तेरह व अनुच्छेद बत्तीस मौलिक अधिकारों के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करते हैं। तो वहीं अनुच्छेद दो सौ छियालीस, टू फोर्टी सिक्स राज्यों के उच्च न्यायालयों को इस प्रकार की शक्ति प्रदान करता है जिसके द्वारा न्यायपालिका किसी भी पारित कानून या सरकार के आदेशों का अवलोकन कर सकती है तथा संविधान के प्रतिकूल होने पर उसे अमान्य या अवैध भी घोषित कर सकती है। न्यायिक पुनरावलोकन को मुख्य रूप से तीन भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। या अब हम जान लेते हैं कि न्यायिक पुनरावलोकन या न्यायिक पुनर्निरीक्षण या न्यायिक समीक्षा क्यों जरूरी है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके द्वारा संवैधानिक संशोधनों की न्यायिक समीक्षा की जाती है। एज एग्जांपल हम देख सकते हैं कि जब सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निन्यानवेवां संवैधानिक संशोधन किया गया था 2014 में, तो न्यायपालिका ने अपनी अपनी इसी शक्ति के द्वारा उस संवैधानिक संशोधन को खारिज कर दिया। वो संशोधन किससे संबंधित था? National judiciary appointment commission N J A C से संबंधित था, जिसके अंतर्गत जजों की नियुक्ति के लिए एक आयोग का गठन किया गया था। तो न्यायपालिका ने, सर्वोच्च न्यायालय ने उसे खारिज कर दिया और ये कहा कि जजों की नियुक्ति जैसे होती थी वैसी ही होगी, इसके लिए कोई नई व्यवस्था करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से उस सर्वोच्च न्यायालय ने अपनी इस शक्ति के द्वारा उस संवैधानिक संशोधन को खारिज कर दिया। और क्यों ज़रूरी है? संसद या विधायिकाओं द्वारा पारित कानूनों की समीक्षा, जिसके बारे में मैंने आगे बताया कि न्यायिक समीक्षा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके द्वारा न्यायपालिका सर्वोच्च न्यायालय देखती है कि संसद संसद या विधायिका द्वारा बनाए गए कानून किसी संविधान के मौलिक ढांचे के विपरीत तो नहीं है या फिर उनके द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अतिक्रमण तो नहीं हो रहा है। फिर संघ तथा राज्य के अधीन नियुक्त अधिकारियों द्वारा किए गए प्रशासनिक कार्रवाइयों की न्यायिक समीक्षा अपनी इस शक्ति के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय संघ तथा राज्य के अधीन, जो संघ तथा राज्य सरकार के अधीन अपॉइंट ये डिफरेंट वो नियुक्त अधिकारियाँ, नियुक्त अधिकारी होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होते हैं, उनके द्वारा किए गए प्रशासनिक कार्रवाइयों की न्यायिक समीक्षा भी सर्वोच्च न्यायालय अपनी इसी शक्ति के द्वारा करता है। न्यायपालिका द्वारा न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति का कई बार प्रयोग हो चुका है। उदाहरण स्वरूप हम देख सकते हैं एज एग्जाम्पल गोलकनाथ मामला उन्नीस सौ सड़सठ में, बैंक राष्ट्रीयकरण मामला 1970 तथा केशवानंद भारती मामला 1973 में सर्वोच्च न्यायालय ने अपनी इसी शक्ति का प्रयोग किया था। अब न्यायिक पुनरावलोकन क्यों आवश्यक है ये हम जान गए। इसका क्या, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, न्यायिक पुनरावलोकन का क्या महत्व है, इसके बारे में भी हम जान लेते हैं संक्षेप में।
संविधान की सर्वोच्चता को बनाए रखने हेतु ये क्यों जरूरी है, इसका महत्व क्या है? संविधान की सर्वोच्चता को बनाए रखने के लिए संघीय संतुलन केंद्र व राज्य सरकार के मध्य कायम रखने हेतु, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा हेतु। डियर स्टूडेंट्स, न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था भारतीय लोकतंत्र के लिए नितांत आवश्यक है और भारतीय राज्य व्यवस्था के लिए अत्यंत हितकारी है, क्योंकि संविधान द्वारा केंद्र तथा राज्य सरकारों के मध्य जो शक्ति विभाजित की गई है, जो शक्ति जो शक्ति का विभाजन किया गया है, इसकी रक्षा न्यायिक पुनरावलोकन के माध्यम से ही की जा सकती है। शासन की शक्ति पर अंकुश रखने तथा नागरिकों के अधिकारों व स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए भी न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि यह व्यवस्था संविधान के संतुलन चक्र का कार्य करती है। क्वेश्चन ये आता है कभी-कभी कि ऐसी कौन सी शक्ति है जिसके द्वारा सब ये जिसके द्वारा संविधान का संतुलन चक्र स्थापित होता है, तो ये सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है जो कि संविधान के संतुलन चक्र का कार्य करती है तथा अपनी इस शक्ति के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय, राज्यों के उच्च न्यायालय संविधान के अधिकारी, व्याख्याता तथा रक्षक के रूप में कार्य करते हैं। ये क्वेश्चन आता है कि संविधान के अधिकारी, व्याख्याता या रक्षक के रूप में सरकार की कौन सी संस्था कार्य करती है, तो उसका आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय या राज्यों की उच्च न्यायालय। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था आज का टॉपिक जिसके अंतर्गत हमने चर्चा की न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक समीक्षा या न्यायिक पुनर्निरीक्षण की। ये तीनों व्यवस्थाएं एक ही, ये तीनों ये तीनों वर्ड्स जो हैं वो एक ही व्यवस्था का सूचक है। चाहे आपसे क्वेश्चन पूछ ले न्यायिक पुनरावलोकन या न्यायिक पुनर्निरीक्षण या न्यायिक समीक्षा, ये तीनों एक ही व्यवस्था के भिन्न भिन्न नाम हैं। आशा करती हूँ आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, हो गया होगा इस टॉपिक के संबंध में। आपसे कुछ कहना था डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको ये लेक्चर टॉपिक पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे पता चलता है कि मेरे द्वारा समझाया गया टॉपिक आपको समझ में आया या आपको पसंद आया। अगर आप लाइक करते हैं तो मुझे ये पता चल जाता है कि आपको मेरे लेक्चर वीडियोस पसंद आ रहे हैं। अगर आपको ये पसंद आ रहे हैं तो इनसे अधिक से अधिक शेयर भी करिए ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स तक मेरे ये लेक्चर वीडियोस पहुंच सकें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। कल Indianpolity के और एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ आपके सामने प्रस्तुत होंगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।